ज़्यादा उनके पास खड़े होकर के अपने आप को मैं भी आपके साथ हूँ ऐसा दिखाने की उनकी कोशिश नहीं रहती है। कौन बांटेगा और कौन काटेगा? राजनेता ही तो बांट रहे हैं और काट रहे हैं, और कौन बांट रहा है काट रहा है? लोग तो अपने दिन भर की रोजी रोटी जुटाने में समस्या में हैं। एक तरफ बांटने की बात, एक तरफ काटने की बात। ये जो बांटने काटने की बात है ये राजनेताओं के, ये गाय की जो बात है ये हमारी नहीं है, ये हम हर हिंदू की बात है। एंटी मोदी हमको सिद्ध करने से लाभ है, क्योंकि हम जो बात धर्म की कहते हैं, मोदी जी धार्मिक आस्था वाले व्यक्ति हैं, अगर वो इस बात को ठीक से समझ लेंगे तो वो हमारी बात मानने लग जाएंगे धर्म के मामले में। मोदी जी प्रधानमंत्री हैं, प्रधानमंत्री के रूप में उनका स्वागत है, धर्माचार्य नहीं है वो।
पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूं गुरुजी कि आपके नामों के साथ इतनी कंट्रोवर्सीज, इतने विरोधाभास क्यों जुड़ते हैं?
कहते हैं कि जो दौड़ता है वही गिरता है। आप जब किसी विषय में अपनी राय रखेंगे तभी तो विमति भी आएगी, नहीं तो विमति ही नहीं आएगी। तो चूंकि समसामयिक जो संदर्भ हैं हमारे सनातन धर्म के, हिंदू धर्म के, उन पे हम अपने शास्त्र और अपनी परंपराओं के अनुसार विचार सामने रखते हैं, इसीलिए उस पे बात होती है। विवाद तो अभी तक नहीं कोई हुआ, हाँ बात जरूर होती है और वो होनी भी चाहिए।
आप उनको विवादों के तौर पे नहीं देखते, ये अच्छी बात है, लेकिन बहुत सारे लोग तो इसको इसी तरीके से देखते हैं कि बाकी भी धर्मगुरु हैं, लेकिन उनके इर्द गिर्द इतनी सारी बातें और कंट्रोवर्सीज क्यों नहीं दिखाई देती जितनी अविमुक्तेश्वरानंद जी के आसपास दिखाई देती।
नहीं, हमने बता दिया, अगर वो भी आ, अपनी राय रखेंगे तो उनके सामने भी ये प्रश्न आएंगे।
गौ माता के लिए आपका जो संकल्प है, मैं देखता हूं कि अभी कई लोग आपसे मिलने आए थे बाहर दूसरे राज्यों से, आपने जय गौ माता करके उनसे बात की। आपकी प्रायोरिटी में, प्राथमिकता में सबसे ऊपर गौ माता दिखाई देती। राजनीतिक दल भी गौ माता को लेकर अपनी प्रतिबद्धता दिखाते हैं, भारतीय जनता पार्टी खासतौर से दिखाती है। अभी सचिन पायलट ने अपना जन्मदिन मनाया तो उन्होंने भी अपने जन्मदिन को गौ माता के लिए समर्पित जन्मदिन के तौर पर मनाया। तो सब जगह गौ के लिए समर्पण के साथ ही अगर काम हो रहे हैं तो समस्या कहाँ है?
ये गाय की जो बात है ये हमारी नहीं है, ये हम हर हिंदू की बात है। और जहाँ तक प्रायोरिटी की बात है वो तो प्रतिदिन हमारे घरों में सिद्ध होती है। जब हम भोजन बनाते हैं तो भगवान के सामने खड़े होते हैं, त्वमेव माता च पिता त्वमेव त्वमेव सर्वम कह करके। गुरु के सामने खड़े होते हैं, आप ही ब्रह्मा है, आप ही विष्णु हैं, आप ही महेश हैं, ये सब कहते हैं। लेकिन जब हमारे घर की रोटी बनती है, हमारे माने हम हिंदुओं सनातनियों के घर की, तो सबसे पहली रोटी गुरु की भी नहीं होती, ईश्वर की भी नहीं होती, हमारे घर के बुजुर्ग और बच्चे की भी नहीं होती, वो रोटी होती है गाय की। इससे हमने ये सिद्ध कर दिया है प्रतिदिन की प्रैक्टिस से कि हमारे लिए अगर सबसे बड़ी प्रायोरिटी कोई है तो गाय है।
आपने जो अभी व्यवस्था बताई, शास्त्रोक्त व्यवस्था हिंदू होने के संदर्भ में, लेकिन इसको लेकर तो जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा और कई बार आरएसएस भी इस बात को दोहरा चुका है कि ये तो जीवन जीने का एक नजरिया है, एक तरीका है जिसको हिंदुइज्म कहते हैं। मैं यहीं पर अवनिजेश जी को लाना चाहता हूं उनके, उनके सवाल के साथ। इस विषय पर अवनिजेश जी, ये जो महत्वपूर्ण विषय है, इसमें आरएसएस का नजरिया, आपका विचार, और अगर, अ, स्वामी जी से सवाल है तो वो।
मैं एक सवाल स्वामी जी से करना चाहूँगा कि आज जो स्थिति है, हम सब जानते हैं कि बांग्लादेश और पाकिस्तान भारत का ही हिस्सा थे, भारत से अलग होकर के 1947 और 1971 में अलग-अलग देश बने, लेकिन आज वहाँ पर जो सनातनियों की, हिंदुओं की जो स्थिति है, उस पर इस देश का एक सामान्य हिंदू सनातनी क्यों नहीं खड़ा होता, उसके भीतर वो दर्द क्यों नहीं होता? मैं ये जानना चाहता हूँ। गाजा फिलिस्तीन में होने वाले का यहाँ दर्द महसूस होता है, लेकिन जो बांग्लादेश और, अ, अ, पाकिस्तान में हो रहा है उसका दर्द हमें महसूस क्यों नहीं होता? वो भी तो मानवता है।
कि सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि जो हमारा धर्म है उसकी क्या प्रकृति है और उनका जो धर्म है, तथाकथित धर्म शब्द से तो कहना नहीं चाहिए, उनका जो मजहब है उसकी क्या प्रकृति है, दोनों को समझने पहले प्रकृति को समझना पड़ेगा। प्रकृति ये है कि उनका धर्म ही गिरोहबंदी है, गोलबंदी है। मेरे गोल में आ जाओ, काम पूरा हो गया, अब हम पूरी तरह से तुम्हारा प्रोटेक्शन करेंगे और अपने गोल से तुमको किसी हालत में निकलने नहीं देंगे, गोल के विरुद्ध कुछ करने नहीं देंगे, गोल में रहो, हम प्रोटेक्शन की जिम्मेदारी लेते हैं। इसीलिए गोलबंदी अगर हमारे प्रकृति में भी होती तो वहाँ पर अगर किसी के ऊपर कुछ होता तो तुरंत हमको भी प्रभाव पड़ता, क्योंकि गोलबंदी हमारे स्वभाव में नहीं है। और हम ये मानते हैं कि जो जहाँ है अपने ढंग से वो अपनी सुरक्षा की व्यवस्था किए हुए है और अगर उसकी आवश्यकता होगी वो पुकार लगाएगा तो हम ज़रूर उसके लिए खड़े होंगे। और देखिए, इसीलिए चाहे बांग्लादेश हो, चाहे पाकिस्तान हो, चाहे कहीं दुनिया का दूसरा भूभाग हो, जब वहाँ से कोई समाचार आता है कि वहाँ के हिंदू आवश्यकता महसूस कर रहे हैं तो कोई भी हिंदू खड़ा होता है।
लेकिन राजनीतिक प्रतिक्रियाएं इसमें जो आई, गाजा को लेकर ट्वीट जो लोग करने वाले आपको यहां की राजनीति के से जुड़े हुए दिखाई दिए, जब उन्होंने बांग्लादेश के संदर्भ में ट्वीट नहीं किया तो क्या आपको इससे आप आहत हुए?
नहीं, देखिए, बात यह है कि चूंकि उनकी गोलबंदी है तो जहाँ पर जितनी बड़ी गोलबंदी होगी, हमारे राजनीतिज्ञ उसको ज़्यादा महत्व देंगे।
क्योंकि मैंने जो, जो मेरा पॉलिटिकली जो रिएक्शंस है उसमें जो ऑब्जर्वेशन है वो ये है कि भारत के प्रधानमंत्री ये कहते हैं कि ये बंद होना चाहिए, इसको लेकर कूटनीतिक जो रास्ते हैं वो अपनाए जाते हैं, लेकिन विपक्ष के जो नेता हैं उन्होंने गाजा के संदर्भ में ट्वीट किया, लेकिन बांग्लादेश के संदर्भ में हिंदुओं को लेकर उनका वैसा ट्वीट नहीं आया जैसा आना चाहिए।
हाँ, नहीं आया क्योंकि उन, उनसे उनको ज़्यादा आशा है। यही तो हम कह रहे हैं कि भारत के जो हिंदू हैं, चूँकि गोलबंद नहीं है, वो ध्रुवीकृत नहीं है, इसीलिए उनके बारे में ज़्यादा उनकी सोच नहीं रहती है। ज़्यादा उनके पास खड़े होकर के अपने आप को मैं भी आपके साथ हूँ ऐसा दिखाने की उनकी कोशिश नहीं रहती है।
तो बटोगे तो कटोगे में आप तथ्य देखते हैं, सत्य देखते हैं?
देखिए, कौन बांटेगा और कौन काटेगा? राजनेता ही तो बांट रहे हैं और काट रहे हैं, और कौन बांट रहा है काट रहा है? लोग तो अपने दिन भर की रोजी रोटी जुटाने में समस्या में हैं। ये जो बांटने और काटने की बात है, ये दोनों तरफ से आ रही है, एक तरफ बांटने की बात, एक तरफ काटने की बात। ये जो बांटने काटने की बात है, ये राजनेताओं के उनके कारण आ रही है। लोग अपने जीवन में मशगूल मतलब लगे हुए हैं, निरत हैं, उनको समय नहीं है इन चीज़ों के लिए। लेकिन फिर उनके दिमाग में बात डाली जाती है कि बटो, फिर दूसरा कहता है बट गए हैं अब कटो। तो ये सब बटो कटो ये दोनों बातें राजनीति हैं, इनका जीवन से उतना लेना देना नहीं है।
क्या ये बातें भी कि पहाड़ों में हो डेमोग्राफी बदलने की कोशिश की जा रही है, वहाँ खास समुदाय के लोग अपने उन जगहों पर भी इबादत की जगहें बनाते जा रहे हैं जहाँ असल में थी नहीं, अवैध जगहों पर बनाते जा रहे हैं, क्या ये बात सच नहीं है? क्या ये डेमोग्राफी चेंज लाने की कोशिश नहीं की जा रही है?
डेमोग्राफी चेंज की कोई कोशिश नहीं है। डेमोग्राफी चेंज करने के लिए कोई muslim योजना नहीं है, ये हमारे देश के राजनेता हैं, वो बसा रहे हैं कि तुम तुमको हम प्रश्रय देंगे, तुम्हारा कार्ड बना देंगे, तुम्हारा ये कर देंगे, तुम रहो, हमको वोट देना। ये हालत है, इसके कारण हो रहा है। और इसमें किसी दल विशेष का नाम नहीं लिया जा सकता, क्योंकि कहीं पर एक दल, कहीं दूसरा दल, सब दल ये कर रहे हैं।
क्या इसमें सबसे ज्यादा प्रभावित इस समय पश्चिम बंगाल आपको दिखाई देता है?
भाई सब जगह रोहिंग्या लोग, वहाँ पर परिस्थिति ऐसी बनी, उनके प्रति जनता नाराज हुई, वहाँ से भगाए गए। अब वो सारे के सारे तो भारत में ही आके बस रहे हैं।
शिमला के बारे में भी यही कहा जा रहा है कि वहां भी रोहिंग्या आए।
सब जगह, सब जगह, सब जगह। भाई शिमला में भी क्या हो रहा है, मस्त आपने एक जगह बनाई कि हम यहाँ करेंगे, अब उसके बाद मंजिल पे मंजिल बढ़ाते चले जा रहे हैं, और अब आपके पास जगह की कमी हो रही है, और वहाँ से अगर कोई गुजर रहा है तो अब आप चूंकि आपकी संख्या ज़्यादा हो गई है तो आप उसका अपमान कर रहे हैं। तो वहाँ के जो स्थानीय लोग हैं परेशान होकर के आवाज़ उठा रहे हैं, और जहाँ जहाँ भी इनकी संख्या इकट्ठा होती है वहाँ पे स्वाभाविक है किसी की भी संख्या जहाँ ज़्यादा होती है उसका मनोबल बढ़ जाता है। तो मनोबल बढ़ने पर व्यक्ति उद्धतता करता है और औद्धत्य में लोगों को परेशानी होती है तो लोग विरोध करते हैं। ये हो रहा है।
विवेक श्रीवास्तव जी का सवाल लूं उससे पहले मैं जरा ये दिखा दूं आपको कि ये हरिद्वार जहां की बात आपने की, कांवड़िए जब वहां से चले तो पुष्प वर्षा हुई वहां, कांवड़ियों के ऊपर हेलीकॉप्टर से पुष्प वर्षाए गए, बरसाए गए। और ये पहली बार नहीं हुआ, इसके पहले योगी आदित्यनाथ, देखिए यहां पर आप देख भी रहे हैं, मैं चला रहा हूं इस समय, इस तरीके से पुष्प वर्षा कांवड़ियों के ऊपर की गई। इसको आपने, आपने कैसे देखा?
नहीं, ठीक है, उनकी श्रद्धा का सम्मान सरकार करती है, खराबी क्या है?
अब यही कांवड़िए ये मांग भी कर रहे थे स्वामी जी कि इस रास्ते में जो जगहें पड़ती हैं, ढाबे पड़ते हैं, फल वाले हैं, वो अपनी नाम सार्वजनिक करें, छुपा कर नाम कोई चीज हमको ना दें। लेकिन उसमें आपने ये व्यवस्था दी कि नहीं, नेम प्लेट नहीं होनी चाहिए।
भाई, हमने धर्म के अनुसार व्यवस्था दी। हमारा धर्म कहता है कि जब तुमने कोई संकल्प ले लिया है, तुम दीक्षित हो गए हो, तो फिर होटल का नहीं खा सकते हो, चाहे वो हिंदू का होटल हो चाहे किसी दूसरे का होटल हो।
आपने कहा आप किसी से द्वेष नहीं करते, बहुत सारे लोग आपको एंटी मोदी क्यों परसीव करते हैं?
एंटी मोदी हमको सिद्ध करने से लाभ है, क्योंकि हम जो बात धर्म की कहते हैं, मोदी जी धार्मिक आस्था वाले व्यक्ति हैं, अगर वो इस बात को ठीक से समझ लेंगे तो वो हमारी बात मानने लग जाएंगे धर्म के मामले में, और लोगों का मामला खेल बिगड़ जाएगा। इसीलिए लोग अपना खेल ना बिगड़ जाए, इसलिए मोदी जी के कान भरे रहते हैं कि ये आपके खिलाफ का व्यक्ति है। ये बात है, इसमें साजिश है हमारे खिलाफ भी और मोदी जी के खिलाफ भी।
नहीं, वो तो ये कहते हैं कि अगर मोदी जी का, काशी कॉरिडोर बनाते हैं तो avimukteshwaranand उसके खिलाफ दिखाई देते हैं,
भाई कॉरिडोर, कॉरिडोर बनाएं, हम स्वागत करेंगे मोदी जी का, लेकिन समस्या ये है कि कॉरिडोर बनाने के नाम पर, एक मंदिर को अच्छा करने के नाम पर डेढ़ सौ मंदिर तोड़ दें। हम जब बोलते हैं तो उनके भले के लिए बोलते हैं और आगे भी बोलते रहेंगे, क्योंकि हम उनको पसंद करते हैं।
लेकिन उनके जो बड़े कदम हैं आप उसके विरोध में दिखाई देते हैं। राम मंदिर वाले मामले में भी यही हुआ।
राम मंदिर वाले मामले में इन लोगों ने समझा दिया कि आप वहाँ पर प्रतिष्ठा कर दो तो आप जीत करके चार सौ पार हो जाओगे। हमने कहा भाई ये गलत है, ये ठीक नहीं है। हमने क्या गलत कहा था? मोदी जी के हित में ही तो कहा था। लेकिन यहाँ तो समस्या है कि दवाई है आपको ठीक करेगी लेकिन कड़वी है, अब कह देते नहीं कड़वी मत पियो। अरे भाई दवाई है, इसको कड़वी ही पीना पड़ता है तभी अच्छा होता है।
तो मोदी जी के लिए आपके पास सारी दवाइयां कड़वी ही हैं क्या?
भाई सवाल यह है कि इस समय मोदी जी सत्ता में हैं, जब मोदी जी नहीं रहेंगे तब जो रहेगा उसके बारे में ऐसी कड़वी दवाई हमारे पास रहेगी। जब मनमोहन सिंह थे तब मनमोहन सिंह के लिए कड़वी दवाई थी।
कई
तीन, तीसरा टर्म है मोदी जी का, लगातार वही है, उन्हीं, उन्हीं वही काम कर रहे हैं, उन्हीं से गलती होती है तो उन्हीं को कहेंगे और किसको कहते हैं।
लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि
अगर कॉरिडोर मोदी जी बना रहे थे तो हम क्या करें? बांग्लादेश के नजीबुर रहमान के लिए हम बोलें कि मनमोहन सिंह के लिए बोलें कि स्टालिन के लिए बोलें? बताइए। जब जो जहां काम कर रहा होगा उसके लिए जो जिम्मेदार होगा उसी के लिए तो बोलेंगे।
तो अब तो आपने उनको आशीर्वाद दे दिया, आपने उनको रुद्राक्ष की माला पहना दी, तो मतलब अब एक तरीके से आपका आशीर्वाद उनको मिल गया है।
भाई वो आशीर्वाद का मतलब अलग होता है, वो शिष्टाचार था उनका भी और हमारा भी। उन्होंने भी सामने देखा, अपने शिष्टाचार का उन्होंने पालन किया, और हमने भी जो आए तो हम, हमने भी अपने शिष्टाचार का पालन किया। इससे ज़्यादा वो उस मुलाकात का कोई मतलब नहीं निकाला जाना चाहिए।
ये, ये यहाँ पे हम जरा वो देखते भी हैं, जब आपने मोदी जी को देखिए, आप जिसको शिष्टाचार कह रहे हैं, उन्होंने प्रणाम किया आपको पूरी भावना के साथ, और आपने भी पूरी सहृदयता के साथ उनको आशीर्वाद दिया और उनको अपनी, अपनी, अपनी माला पहनाई।
देखिए, हमारे जब वो आए, जब वो आए हमारे पास तो हमारे बच्चों ने हमारे पास कोई प्रसाद रखा नहीं था, तो हमने सोचा कि अब आ ही गए हैं, तो हमने अपने गले की माला निकाल करके उनको पहनाई।
हम्म।
क्यों? क्योंकि हमने, वो आए थे, उन, हमने उनका स्वागत किया, दिल से किया, ऐसी क्या बात है। अगर हमारे मन में कोई भी उनके प्रति दुर्भाव होता तो वही मौका था, उसी समय दिख जाता, हम ऐसे कर लेते, आप लोग उसके विश्लेषण करते होते आज की तारीख में। लेकिन हमने जब वो सामने पड़े कैसा दिल दिखाया, इसका मतलब मेरे दिल में क्या है वो दिख चुका है।
हम्म। हम्म।
अब तो कम से कम विश्लेषण सही करिए।
तो अब उदारता के साथ आपने उनको आशीर्वाद दे दिया है,
हाँ जी, नहीं, शिष्टाचार उन्होंने निभाया, हमने भी शिष्टाचार दिल से निभाया।
आशीर्वाद मिला कि नहीं?
आशीर्वाद हम तब देंगे जब वो धर्म के मामले में धर्माचार्यों की राय मान करके काम करें। वो जब धर्म के मामले में खुद आगे आ जाते हैं। देखिए, मोदी जी प्रधानमंत्री हैं, प्रधानमंत्री के रूप में उनका स्वागत है, धर्माचार्य नहीं है वो। तो धर्म के मामले में धर्माचार्यों की राय से काम करें तो हम खुल के आशीर्वाद देंगे।
लेकिन स्वामी जी, जब, अ, भगवान की प्राण प्रतिष्ठा हुई भगवान राम की, उस दिन न जाने हिंदुस्तान में कितने सारे लोग अश्रुपूरित थे, भाव विवल थे, उसमें संत समाज भी था। आपको नहीं लगता कि जो थोड़ी बहुत कमी रह गई होगी वो अश्रु अपने आप वो धो रहे थे उस दिन, क्योंकि ये 500 सालों का इंतजार था?
देखिए, 500 सालों का जो इंतजार है, आप बहुत देर से भूखे हो तो क्या कच्चे ही खा लोगे? कम से कम पाक पका के तो खाओ, नहीं तो पेट में जा कर के दर्द हो जाएगा। बुभुक्षितः किम द्विकरेण भुंक्ते, बहुत ज़्यादा भूखे हो तो दो हाथ से थोड़े खा सकते हो, मुंह तो एक ही है।
इसलिए एक कवर को खा के उसको चबा करके तब अगला कवर डालना पड़ता है मुंह में। तो कितनी भी जल्दबाजी हो, कितना भी त्वरा हो, लेकिन एक नियम है, उसको तो पालन करना ही चाहिए। देखिए, वहाँ पे भगवान विराजमान हो गए, उसके आंसू थे वो। बड़े मंदिर छोटे मंदिर के आंसू नहीं थे। हमारी जगह पे हम फिर से आ रहे हैं, इस बात के आंसू थे। और वो आंसू छोटे मंदिर में भी हो सकता था, क्यों नहीं आपने कर दिया? आप बड़े मंदिर की बात करते हैं, फिर बड़े मंदिर से छोटा मंदिर को ही अपना लेते हैं और अंत में उस मंदिर को भी पूरा नहीं बना पाते हैं आप अपने अनुसार।
खुद एक संत उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि सब चीजें विधान के हिसाब से सही हुई, लेकिन जो कहते हैं मुंडे मुंडे मतर भिन्ना, उस वजह से ये बातें हो रही?
देखिए, विधान कोई मुंड में नहीं होता है। आपकी ये गलत धारणा है कि विधान मुंड में होता है। विधान पहले से लिखा हुआ होता है। अंबेडकर चले गए, नेहरू चले गए, राजेंद्र प्रसाद चले गए, एक सौ छिहत्तर लोग जिन्होंने संविधान सभा में काम किया था उनके हस्ताक्षर संविधान के अंत में हैं, वो सब चले गए, लेकिन संविधान जहाँ का तहाँ है। तो मुंड में मती होती है, ऐसा नहीं है मुंड में विधान नहीं होता। विधान तो सामने लिखा हुआ होता है, मुंड तो उसकी समयानुसार व्याख्या करता है। इतनी छूट है मुंड को कि अपने समय के अनुसार तुम व्याख्या कर लो, लेकिन मुंड को लाइन अपने अनुसार क्रिएट करने की छूट नहीं है कहीं पर भी। तो धर्मशास्त्र पहले से लिखा हुआ है, उस धर्मशास्त्र की पंक्ति को निकालिए, उसके ऊपर चर्चा करिए, उसमें मुंड काम आएगा। आप व्याख्या करिए, कुछ क्या दिक्कत है, आप व्याख्या करेंगे हम मानेंगे। लेकिन व्याख्या करने के लिए कौन आया, किसने पंक्ति बताई कि हाँ यहाँ ये पंक्ति है? पंक्ति तो पंक्ति है, आपको व्याख्या करने की मुंड में छूट है, इससे ज़्यादा छूट नहीं है।
तो जब मुख्यमंत्री आपको एक संत दिखाई देते हैं तो क्या ये बात आपको आश्वस्त नहीं करती कि चीजें सब विधान के हिसाब से ही हो रही होंगी?
देखिए, बात यह है कि संत क्या और असंत क्या, जो जिस गद्दी पे बैठा है उस, उस गद्दी की अपनी मांग होती है। जो जहां पर बैठा है वो मुख्यमंत्री हैं इस समय, आप लोग उनको संत भी कहते हैं, हमको अच्छा नहीं लगता है। वो महंत और रा-, राजनेता दोनों एक साथ कोई नहीं हो सकता, न्याय नहीं कर पाएगा, इसलिए क्योंकि संत की जो गद्दी है उसकी अलग बात है और जो राजनेता की गद्दी है, मुख्यमंत्री की गद्दी है, उसकी एक अलग बात है, उसकी अपनी मांग है। देखिए, हम हिंदू हैं, हम हिंदू धर्म के अनुसार रहेंगे, हमको छूट है, लेकिन हम जब राजा बन जाएंगे तब हम सबके बाप हो जाएंगे, सबके पिता पालक, सबके प्रति हमारे समान भाव होंगे, तब हिंदू muslim हमको नहीं दिखेगा। तो दोनों की अपनी, अ, प्रकृति है। तो आप विरुद्ध प्रकृति की दो गद्दियों पर एक साथ कैसे बैठ सकते हो? आप या तो मुख्यमंत्री रहोगे या तो महंत रहोगे। तो आप तो मुख्यमंत्री की शपथ ले चुके हैं, मुख्यमंत्री हैं, तो मुख्यमंत्री को मुख्यमंत्री कहिए। जब वो मुख्यमंत्री पद से हट करके गद्दी पे जाएंगे तब हमको उनको गद्दी वाला मानेंगे, तब उनके साथ संत का व्यवहार करेंगे।
तो स्वामी जी, क्या शास्त्रों में और संविधान में विरोधाभास है, मताैक्य नहीं है, और इसलिए तो ये विरोधाभास तो फिर हमेशा रहेगा?
क्या विरोधाभास है?
आप कह रहे हैं कि जो संविधान की गद्दी में बैठा हुआ है वो शास्त्र के हिसाब से होने वाली गद्दी में नहीं हो सकता, और जो शास्त्र वाली गद्दी में बैठा हुआ है वो संविधान वाली गद्दी में नहीं हो सकता।
हाँ। ठीक है।
मतलब क्या इनमें विरोधाभास है क्या शास्त्र में और संविधान में?
हाँ जी, बिल्कुल, हाँ, बिल्कुल विरोधाभास है। धर्मशास्त्र की अपनी मर्यादा है, उसके काम करने का अलग तरीका है, और जो संविधान है,
तो जो शास्त्र को मानने वाले होंगे वो संविधान के हिसाब से नहीं चल सकते, और जो संविधान को मानने वाले होंगे क्या वो शास्त्र के हिसाब से नहीं चल सकते?
देखिए संविधान के मानने वाले शास्त्र के अनुसार कहाँ चल रहे हैं? आपको समान नागरिक संहिता क्यों बनाने की जरूरत पड़ रही है बताओ? अगर शास्त्र और संविधान दोनों साथ साथ चल सकते हैं तो आप समान नागरिक संहिता के बारे में क्यों लंबे समय से सोच रहे हो, क्यों उसकी बात करते हो? समान नागरिक संहिता बनानी ही इसलिए पड़ रही है क्योंकि धर्म अलग रास्ते जा रहा है। और देखिए धर्म जो है वो लोक के साथ परलोक को भी सोचता है, और संविधान में परलोक की कोई व्यवस्था नहीं है। कैसे हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति वो करेगा संविधान? इसीलिए धर्म को छोड़ करके हम कैसे संविधान पर पूरी तरह से अवलंबित हो सकते हैं?